मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार में कोरोना का जो स्प्रेड था उसमें पिछले कुछ दिनों से कमी देखने को मिल रही है। लगातार जांच की संख्या बढ़ने के बावजूद पिछले दो तीन दिनों में मरीजों की संख्या में गिरावट दर्ज की गई है। आज जो बिहार स्वास्थ्य विभाग ने आंकड़े जारी किए हैं उसके अनुसार आज पूरे बिहार से दो हज़ार बिरासी मतलब कि बीस सौ बिरासी नए संक्रमित मरीजों की पहचान की गई है। बिहार में आंकड़ा जो है वो पहुंच गया है अड़तालीस हजार एक पर कुल संक्रमित मरीजों का। उनतीस जुलाई के जो रिपोर्टेड मामले थे उसकी संख्या है चौदह सौ पैंतालीस नए केस की, और अट्ठाईस जुलाई या उससे पहले के जो रिपोर्टेड मामले थे जिन्हें सिस्टम में अपलोड उनतीस जुलाई के साथ किया गया है उनकी संख्या है छह सौ सैंतीस। इस तरह दोनों का कुल योग हो जाता है दो हज़ार बिरासी। एक नज़र डाल लीजिए कि किस जिले से कितने नए मरीज मिले हैं उस पर। अररिया से उनतीस, अरवल से उन्नीस, औरंगाबाद से उनतीस, बांका से तेईस, बेगूसराय से बहत्तर, भागलपुर से छियानवे, भोजपुर से छिहत्तर, बक्सर से बावन, दरभंगा से अठारह, ईस्ट चंपारण से एक सौ चालीस, गया से छियासठ, गोपालगंज से उनतीस, जमुई से पचास, जहानाबाद से सत्रह, कैमूर से छियालीस, कटिहार से बत्तीस, खगड़िया से चौवालीस, किशनगंज से उनतीस, लखीसराय से तेरह, मधेपुरा से उन्नीस, मधुबनी से सात, मुंगेर से बारह, मुजफ्फरपुर से इक्कीस, नालंदा से एक सौ सैंतीस, नवादा से छियालीस, पटना से चार सौ ग्यारह, पूर्णिया से सोलह, रोहतास से एक सौ पाँच, सहरसा से पच्चीस, समस्तीपुर से बत्तीस, सारण से उन्यासी, शेखपुरा से अट्ठारह, शिवहर से सत्रह, सीतामढ़ी से दो, सिवान से चालीस, सुपौल से संतावन, वैशाली से इकहत्तर, वेस्ट चंपारण से सतासी। इस तरह आज के जो नए मामले सामने आए हैं उसकी संख्या है दो हज़ार बिरासी। अब आपके मन में एक सवाल होगा कि आज भी आंकड़े दो हज़ार से ज़्यादा मिले हैं, इसके बावजूद भी मैं यह क्यों कह रहा हूं कि आंकड़ों में गिरावट है, क्योंकि आप पिछले कुछ दिनों का जांच का जो रिपोर्ट है वो उठाइए और नए मामलों की रिपोर्ट है उठाइए। बारह हज़ार से तेरह हज़ार, चौदह हज़ार, पंद्रह हज़ार की जांच में मामले जो है वो अट्ठाईस सौ, सत्ताईस सौ, छब्बीस सौ ऐसे मिल रहे थे, लेकिन अब जांच का दायरा बढ़ा है, सत्रह हज़ार से ज़्यादा जांच होने लगी है और इसके बावजूद अब मामले जो हैं वो गिरकर दो हज़ार हो गए हैं। पहले चौबीस सौ, फिर तेईस सौ, फिर इक्कीस सौ, अब दो हज़ार पे आए हैं। मतलब आंकड़े गिर रहे हैं, जांच बढ़ रहा है। तो ये जरूर कहा जा सकता है कि नए मामलों के मिलने में अब गिरावट हो रही है। ये अच्छी खबर है। पिछले एक दो दिन की देखें तो ये अच्छी खबर है कि नए मामलों के मिलने में गिरावट है और इसका जाहिर बात है क्रेडिट जाना चाहिए जिस तरह से अभी फिलहाल कोरोना को लेकर बिहार सरकार सख्त हुई है और उसने जिस तरह से कार्रवाइयां तेज की है। बिहार के स्वास्थ्य मंत्री के बारे में भी कहा जा सकता है कि जिस तरह से उन्होंने वो अब लगातार हॉस्पिटल्स का दौरा कर रहे हैं और स्वास्थ्य विभाग के टच में रहते हैं, मीडिया के भी टच में रहते हैं, जानकारियाँ साझा करते रहते हैं। उन्होंने भी अभी जिस तरह से कड़ा रुख अख्तियार किया है bihar me corona के फैलाव को कम करने को लेकर, ये सराहनीय कदम है। देर आए पर दुरुस्त आए। अच्छी खबर है कि कम से कम अब फिलहाल सरकार इसे लेकर काफ़ी ज़्यादा गंभीर हो चुकी है और अब इस लड़ाई में वो अपनी पूरी ताकत झोंक रही है। उम्मीद है कि bihar me corona का चैन लग जल्द से जल्द ब्रेक हो और ये जो आंकड़े हैं और ये जो महामारी है वो बिहार से जल्द से जल्द दूर जाए। इसके लिए बिहार के लोगों को भी सहयोग करते रहना होगा, सोशल डिस्टेंसिंग के जो पालन है उसे अपनाना होगा, मास्क का उपयोग लगातार करते रहिए, उसे मत छोड़िए, क्योंकि यह आपकी आपकी सुरक्षा के लिए और बिहार की सुरक्षा के लिए ज़रूरी है। तो खुद सुरक्षित रहिए और बिहार को सुरक्षित बनाने में सहयोग कीजिए। खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।